हलो और स्वागत है आपका स्पाइस बॉक्स में कभी भी मैं कहती हूँ सूप तो आपके दिमाग में आता है स्वीट कॉन सूप या टमेटो सूप आज के स्पाइस बॉक्स में मैं आपको दिखाऊंगी कैसे बनाते हैं बहुत ही आसान और स्वादिष्ट क्रीम आफ मश्रूम सूप मैं मश्रूम के साथ यूज करूँगी मखन, क्रीम, दूद, मुख्य सामगरी के तौर पे आएए देखते हैं ये कैसे बनाते हैं क्रीम आफ मश्रूम सूप बनाने की सामगरी है एक पैन में मक्खन को गरम करेंगे मक्खन अब पिगल चुका है इसमें डालूँगी तेज पत्ते आप इसे बुनिये जब तक कि तेज पत्ते की अच्छी खुश्बुआ है अब इसमें डालूँगी प्याज थोड़ा सा लैसुन बारिक कटा हुआ बुन लेंगे जब तक कि प्याज हो जाएं गोल्डन ब्राउन प्याज अब गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब इसमें डालूँगी स्लाइस्ट मुश्रूम्स मुश्रूम को भी बुनेंगे बुनेंगे जब तक कि मुश्रूम भी हो जाएं लाइट ब्राउन काला और पानी सब छूट जाएं और पुरा सूख जाएं मुश्रूम अपपक चुके हैं अब इसमें डालूँगी एक कप पानी और एक्जाक्ली सेम प्रपोर्शन में दूद डालेंगे एक कप दूद चलाते रहिए अब इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक तूद को उबाल लेना है धीमी आज पे सूप को उबलने दीजिए चलाते रहिए सूप अब उबल चुका है अब मैं इसमें डालूँगी लगबग 6 चमच क्रीम के क्रीम इस सूप को देता है एक अच्छा क्रीमी टेक्स्चर अब इसमें डालूँगी थोड़े धनिया पत्ते इससे हम पकने देंगे लगबग 2-3 मिंट चलाते रहिए इसका नमक चक लेंगे अभी गैस को बंद कर देंगे इसके उपर छिड़केंगे थोड़ा सा जाइफल पाउडर फ्लेवर के लिए क्रीम ओफ मश्रूम सूप अब तयार है आपने अभी देखा कितना आसान है बनाना ये क्रीम ओफ मश्रूम सूप क्रीमोव मश्रूम सूप में हैं बहुत सारे विटमिन्स क्यूंके मश्रूम में हैं बहुत जादा विटमिन्स और लेसुन कट करता है चर्बी को ये काफी हेवी डिश है तो ये एक मील है अपने आप में ही इसे आप सर्फ कर सकते हैं गालिक ब्रेट स्टिक्स के साथ चीज को डाल के तो देर किस बात की आज ही जाकर बनाईए